कि अगर इस पर कार्रवाई नहीं करी गई तो प्रजातांत्रिक तरीके से, लोकतांत्रिक तरीके से, गांधीवादी तरीके से हम पूरे प्रदेश में आंदोलन करेंगे।
इस प्रकार से निरंतर कांग्रेस के द्वारा मुख्यमंत्री आदरणीय वसुंधरा जी की इमेज को समय समय पर निरंतर डैमेज किया जा रहा है।
आम आदमी पार्टी ये सवाल करना चाहती है कि क्या एक मजबूत निर्णायक नेतृत्व का दावा देने करने वाले प्रधानमंत्री महोदय, क्या आप मनमोहन सिंह पार्ट टू हो गए हैं?
देश को छिपा कर कोई बात लिखने की कोई हिम्मत कर ले, आजादी के बाद में मैं पहली बार देख रहा हूँ। तो मॉरली भी इनको आज एक सेकंड भी मुख्यमंत्री पद पर रहने का अधिकार नहीं रहा है।
बीजेपी की चार शीर्ष महिला नेता विवादों में फंस गई हैं। विदेश मंत्री sushma swaraj, मानव संसाधन विकास मंत्री smriti irani, राजस्थान की मुख्यमंत्री Vasundhara Raje सिंधिया और महाराष्ट्र में महिला बाल कल्याण मंत्री pankaja munde. लेकिन पार्टी मजबूती से इन चारों के पक्ष में खड़ी हो गई है।
सरकार को कोई दिक्कत नहीं है। इस देश में विकास विरोधियों का एक जम, जमावड़ा है और ऐसे लोग जो 2014 के चुनाव में पूरी तरह से उन्होंने मुंह की खाई थी, अब वो लोग सक्रिय हो गए हैं और उनके पास कोई बेस तो है नहीं।
खासतौर से Vasundhara Raje को लेकर विवाद ने ज्यादा तूल पकड़ा है। कांग्रेस ने उन दस्तावेजों को जारी किया जिसमें कथित तौर पर वसुंधरा ने Lalit Modi के लिए गवाही दस्तावेज पर दस्तखत किए थे। पार्टी सूत्रों के मुताबिक इनके अपने स्तर पर छानबीन होगी क्योंकि तथ्यों की पड़ताल जरूरी है। बीजेपी ने उनके इस्तीफे की मांग खारिज कर दी है।
वसुंधरा जी हमारी लोकप्रिय नेता हैं और कांग्रेस के पास कुछ नहीं है। तथ्यहीन आरोप लगाकर और जिस कांग्रेस के चेहरे पर कोयले की कालिख पुती है, तो झूठे आरोपों से कांग्रेस उस कालिख को साफ करना चाहती है और ये होने वाला नहीं है।
वसुंधरा की ओर से बयान जारी कर मीडिया में उनके बारे में चल रही कई तरह की अटकलों को खारिज कर दिया गया। वो 27 जून को नीति आयोग की बैठक में हिस्सा लेने दिल्ली भी आ रही हैं। सिर्फ वसुंधरा ही नहीं, बीजेपी sushma swaraj, smriti irani और pankaja munde के बचाव में खुलकर मैदान में उतर आई है। दरअसल पार्टी को लगता है कि मोदी सरकार के कामकाज से ध्यान हटाने के लिए बेवजह इन विवादों को तूल दिया जा रहा है, लेकिन सरकार हकीकत का सामना तब करेगी जब 21 तारीख से संसद का मानसून सत्र शुरू होगा। दिल्ली में अखिलेश शर्मा, NDTV india.
तो ये पूरी कवायद मोदी जी की सरकार के कामकाज से, जैसा अखिलेश कह रहे थे, ध्यान हटाने के लिए किया जा रहा है। ये बीजेपी का दावा है, अखिलेश का नहीं। प्लीज आप इसको कंफ्यूज मत करिएगा। लेकिन सबसे पहले तो मेरा इस बात को लेकर प्रश्न है कि मोदी जी का कामकाज क्या है?
आर्थिक स्थिति में मोदी जी का कामकाज है वादे और वादे और मन की बात और योगा डे। तो पहले तो ये जान ले कि मोदी जी का कामकाज क्या, और कोई दलील Vasundhara Raje, sushma swaraj, smriti irani और pankaja munde पर उठे प्रश्नों को टाल नहीं सकती। पॉलिटिकल पार्टी का काम है अपने नेताओं का वो नहीं बचाव करेंगे तो क्या हम बचाव करेंगे? कोई नहीं टाल सकता। आज तक ये समझ पाना अपने आप में बड़ा मुश्किल है कि मोदी जी की सरकार में प्रधानमंत्री का प्रेरोगेटिव होता है अपने मंत्रियों को चुनने का, कुछ चेहरों की जरूरत क्या थी? तो ये बड़े प्रश्न हैं। तो इससे कतई भी Vasundhara Raje सिंधिया Lalit Modi का मसला, sushma swaraj Lalit Modi का मसला, pankaja munde पर लगने वाले कोई भ्रष्टाचार का मसला और smriti irani पर लगने वाले मसले, ये कतई भी डाइवर्ट नहीं होते, ये हटते नहीं हैं। भारतीय जनता पार्टी को पूरी कोशिश करनी चाहिए। ये उनके नेता आलोक मेहता हमारे साथ हैं, अखिलेश हमारे साथ हैं, विजय गोयल जी हमारे साथ हैं, अजय कुमार जो कि कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन है वो हमारे साथ हैं, और दिलीप पांडे जो कि आम आदमी पार्टी के लीडर वो हमारे साथ हैं। तो मैं एकदम वापस अपनी बात को दोहरा रहा हूं कि बीजेपी अपने नेताओं के बचाव में खड़ी रहे, उसको खड़ा रहना चाहिए, लेकिन इससे उनके नेताओं पर उठने वाले प्रश्न या सवाल हटते नहीं हैं, डाइवर्ट नहीं होते। कल मैंने आपको smriti irani का मिसाल के तौर पर उन्हीं के एक इंटरव्यू की एक लाइन पढ़कर सुनाई थी, इसमें उन्होंने कहा था कि जो चाहे मेरे खिलाफ I P, P I L करे, माफ करिएगा आईपीएल निकल गया, अब क्या करें, बड़ा मुद्दों में मिक्सअप हो जाता है भाई, हम लोग भी इंसान ही हैं, बहुत बड़े संपादक रहे हैं आलोक मेहता जी, हंस रहे हैं मेरे ऊपर, हंसना भी चाहिए इनको। तो पीआईएल कर ले और अदालत में जाके, तब हो गया पीआईएल, smriti irani जी हो गया पीआईएल। मैंने कल भी आप लोगों के प्रश्नों का उत्तर दिया था, आप लोग मेरे फैन पेज पे तब लिखते थे जब तोमर साहब का मसला उठ रहा था कि आप smriti irani का नहीं उठाते हैं। भाई वापस smriti irani, समय जिसका जब समय आएगा तब मसला उठेगा। देश की जनता है, आप सर्वोपरि हैं, आप 10 साल से राज कर रही कांग्रेस को 44 सीट पे ले आते हैं। तो ये जो तिकड़मी नेता होते हैं ये भूल जाते हैं कि बड़ी दलीलें दे, बयान दे, अब इसमें कहानी में ट्विस्ट दे, लेकिन सबसे बड़ा ट्विस्ट जो देश की जनता है आप ही दे देते हैं।
लाइट कमजोर है।
तो इसलिए आप लोग अपनी अपनी राय बनाते रहिए, दलीलें आप नेताओं का काम है देना, आप नेताओं की तरफ से सुनते रहिए। अखिलेश, मेन पॉइंट आपने उस दिन बहुत अच्छी बात कही थी कि वसुंधरा राजे सिंधिया के रिश्ते नरेंद्र मोदी के एस्टैब्लिशमेंट से, पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट से अच्छे नहीं रहे, जग जाहिर है। अब बीजेपी ये तो चाहेगी नहीं कि वसुंधरा राजे सिंधिया का एम्बेरसमेंट जो है वो शर्मसार हो रही है, उनकी फजीहत हो रही है, वो नरेंद्र मोदी भुगतने लगे। नरेंद्र मोदी ने खुद आज तक क्या डिलीवर किया है इस पर बहुत बड़ी राष्ट्रीय बहस चल रही है। तो ये कब तक वसुंधरा राजे सिंधिया को इस दलील में, उस दलील में, ये कागज का तथ्य पता कर रहे हैं, वो कागज का तथ्य पता कर रहे हैं, इसमें कब तक बचा पाएंगे?
नहीं, मुझे लगता है कि बीजेपी के पास इसके अलावा कोई चारा भी नहीं है कि उन्हें उन्हें हटाने की उन्हें हटाने का तो कोई कोई सवाल पार्टी के सामने है नहीं, वो बिल्कुल पार्टी ने साफ कर दिया।
अच्छा, कोई चारा नहीं जी,
उन्हें बचाना ही होगा पार्टी को। अब किस तरह से बचाएंगे, क्या दलीलें हैं, मुझे लगता है कि उन्हीं दलीलों को ढूंढने के लिए इन कागज़ों की पड़ताल की जा रही है।
ठीक है जी, ठीक है
जैसे अब हमारे सूत्र हमें बता रहे हैं कि अब ये कहा जा रहा है कि देखिए साहब, उन्होंने तो अपने व्यक्तिगत हैसियत में ये जो गवाही का दस्तावेज था इस पर दस्तखत किए थे, एलओपी की हैसियत से थोड़ी ना किए थे, क्योंकि एलओपी तो पार्टी की उससे बनी थी।
जी जी, हम्म
फिर ये कहा गया कि देखिए गवाही दस्तावेज जो होता है वो एफिडेविट से अलग होता है, क्योंकि बाद में जब उन्होंने ईमेल भेजी अपनी तब उन्होंने कहा कि वो गवाही नहीं देंगी, तो यानी बाद में उन्होंने अपने आप को इस पूरे मामले से अलग कर लिया था।
हम्म हम्म हम्म
ये भी अब पार्टी कह रही है।
हम्म
तो इसीलिए इन दस्तावेजों के छानबीन की बात कही जा रही है ताकि उनके बचाव में एक ठोस दलील तैयार की जा सके, जो कि आने वाले वक्त में, जैसा कि मैं बार बार जिक्र करता रहा हूं कि संसद का जो मानसून सत्र होगा उसमें सरकार को बेहद दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि कांग्रेस बहुत हंगामा करेगी।
जी हम्म।
तब बचाव में क्या दलीलें दी जाएंगी, वो दलीलें तैयार करने के लिए अब ये पूरी कवायद की जा रही है।
हालांकि कांग्रेस के लिए भी बहुत सारे सवाल है, क्योंकि जैसे मैंने कल उमाशंकर सिंह जी से पूछा था, आलोक जी से भी पूछूंगा कि कांग्रेस जो उनके क्रिकेट की पॉलिटिक्स से जुड़े नाम है, प्रवक्ता राजीव शुक्ला, तो उनके लिए क्या बचाव तैयार करेगी अगर कल को उनके कोई दस्तावेज निकल आए?
अभिज्ञान, एक बड़ी एक बड़ी मजेदार बात सामने है,
तो एक दस, एक दस्तावेज चेक हो रहा होगा तो क्या दूसरा दस्तावेज भी चेक हो रहा होगा?
एक बड़ी मजेदार बात सामने आ रही है। कहते हैं ना कि राजनीति में आपको पुराने वक्त में भी जाके ढूंढना पड़ता है चीज़ों को, कहीं कुछ पैरेलल मिल जाए। तो अब ये जो नया मामला ललित मोदी का पूरा विवाद सामने आया है, इसकी तुलना जैन हवाला कांड से की जा रही है, जिसमें सारी पार्टियों के तमाम बड़े बड़े नेताओं का इन्वॉल्वमेंट नाम आया
जी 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 जी, मैं श्रेय नहीं लेना चाहता, लेकिन मैंने एक बड़ी ही प्रतिष्ठित अखबार के लिए जब संपादकीय लिखता था तो मैंने तब लिखा था आईपीएल, और मैंने आज तक कभी आईपीएल नहीं देखा। इस बात के लिए मैं क्रिकेट का बहुत बड़ा प्रेमी हूं, आप सब जानते हैं, क्रिकेट पर बहुत कार्यक्रम करता हूं, क्योंकि मुझे लगता था इस इस फॉर्मेट में कोई दिक्कत है। तब मैंने लिखा था इस बात को कि ललित मोदी एक समय आ सकता है कि बड़े आईपीएल प्रेमी नेताओं के लिए बड़ी मुसीबत बच जाए across parties, Across party.
across party line. लग रहा है कि जैन हवाला कांड जैसा कुछ जिसमें सारे पार्टियों के तमाम बड़े बड़े नेताओं के नाम आए थे, वैसे ही कुछ मामला फैलता जा रहा है।
जी जी हाँ, आलोक मेहता, कितना, जैसे अखिलेश की बात मुझे पसंद आई, वो कह रहे हैं ईमानदारी से पार्टी के पास अब कोई चॉइस नहीं है, बजाय इसके कि बचाओ वसुंधरा जी को, वरना कितने योगा दिवस कराएंगे आप।
देखिए, एक बात आप याद रखिए, जिस तरह से वसुंधरा जी का पहले से इनके साथ संबंध रहा, क्या बीजेपी में किसको नहीं मालूम था?
सबको मालूम था, बीजेपी के बीजेपी के बाहर सबको पता था, ये कोई छुपी हुई बात नहीं है।
नागौर, अब मैंने क्रिकेट क्रिकेट में स्थापित कैसे किया गया?
जी
नागौर, मैं नागौर से उनका कोई वास्ता नहीं, वहाँ का निवासी दिखा के जिला का अध्यक्ष उनको बनवाया वसुंधरा जी ने। हम लोगों ने उस जमाने में आउटलुक में स्टोरी छापी, इसलिए मुझे आज भी याद है, जैसे अभी आपने कहा ना आईपीएल पर लिखा गया।
जी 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 हाँ
तो इनके रिश्ते पर चाहे अटल जी रहे, अडवाणी जी रहे, Narendra Modi जी रिश्ते, तो आज उनको कैसे नहीं डिफेंड करेंगे?
हाँ, Lalit Modi Vasundhara Raje Scindia's man, ये ये कोई आज की कहानी नहीं है।
और उसमें फिर सबको ओबलाइज करने में वसुंधरा जी की कृपा होती है। देखिए, वो महारानी है, मैं तो ग्वालियर रियासत का कहना चाहिए रहने वाला हूँ, तो राजमाता की विरासत के वजह से उनकी जो क्रेडिबिलिटी पार्टी में रही, आज उनको हटाने में यही सबसे बड़ा संकट है कि उनसे जो जो मदद जिन लोगों ने ली, आर्थिक, चाहे वो मोदी जी से करवाई या लंदन में उनकी खातिर हुई हो।
हम्म जी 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 हम्म हम्म
आप देखिए आज भी आ रहा है, smriti irani भी गई थी, गडकरी जी भी गए थे, कई लोग जाते रहे थे।
हाँ, मैं उम्मीद करूं, मैं मैं उम्मीद कर सकता हूं, क्योंकि आप लोग दो सीनियर जर्नलिस्ट बैठे हैं, कि इसमें जो मीडिया और पत्रकार भी उसके उनके बड़े अजीज रहे हैं।
आपकी रिपोर्ट सर, राजीव शुक्ला जी का आपने नाम लिया ही, राजीव शुक्ला तो इनके सबसे खास आदमी उस जमाने माने जाते थे।
नहीं नहीं, मैं राजीव शुक्ला तो पॉलिटिशियन हो गए,
उनके अलावा भी कुछ पत्रकार
हाँ
लेकिन जो आज के अपने को पत्रकार और संपादक बता रहे हैं, इनके भी नाम कभी ना कभी आए ताकि पता चले कि इनकी मित्रता की ओर कैसे थी ललित मोदी से।
बिल्कुल। ये एक दुर्भाग्य है अभिज्ञान जी, मैं जरूर कहूँगा, चारा कांड में भी कुछ ऐसी लिस्ट थी, तब हमने जोगिंदर सिंह से, हाँ, तो उनके नाम नहीं आए, चालीस लाख लाख रुपया लोगों ने चारा कांड में पत्रकारों ने उस जमाने में ले लिया था।
हाँ, पत्रकार बच जाते हैं। हाँ
लेकिन इसी तरह से इसमें भी हमें अपील करना चाहिए, अब तो पीआई उसका जमाना है जो आपने कहा, आरटीआई का भी है, तो कोई आरटीआई लगा के पूछे कि किस पत्रकारों ने भी ललित मोदी जी को मोबिलाइज किया है।
जी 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 हाँ, सही बात है कि जब से वो जब से वो लंदन में रह रहे हैं, जरा पता तो हो कि कौन कौन पत्रकार किस किस साल में मिलने गए उनसे।
नहीं, नहीं, खातिरदारी,
ये भी आ रहा है कि जो
और
मिलना
जिस तरह
खातिरदारी, मिलना नहीं, हाँ मिलने में तो कह सकते हैं कि हम तो स्टोरी ढूंढने गए थे ललित मोदी की।
जाना नहीं, उनके हो बड़े ही होस्ट,
नहीं नहीं ये भी आ रहा है कि जो जिस
टिकट भेजने से लेके होटल का खर्चा सारा।
जी जी
जिस तरह की गवाही दस्तावेज पर वसुंधरा ने दस्तखत किए हैं, वैसे ही दस्तावेज पर और भी लोगों ने दस्तखत किए हैं, जिनमें कुछ बिजनेसमैन के नाम आ रहे हैं, और भी पॉलिटिशियंस के नाम आ रहे हैं, कुछ पत्रकारों के नाम की बात भी कही जा रही है।
हाँ। हाँ, पॉइंट, हाँ
तो ये इस तरह से ये नई नई चीज़ें इसमें तथ्य जो है वो सामने आते जाएंगे और इसलिए इसका जो कहते हैं कि पूरा जाल फैलता जाएगा।
जी ठीक है। तो तो आप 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 आलोक इस बात से इत्तेफाक रखते हैं कि जो अखिलेश कह रहे हैं कि बीजेपी के पास फिलहाल वसुंधरा का बचाव करने के अलावा कोई और रास्ता नहीं है।
देखिए, पब्लिकली उनको हवाला में मैं दूसरा उदाहरण दूंगा, विद्याचरण शुक्ला सबसे क्लोजेस्ट आदमी थे, लेकिन उनका तो फिर भी इस्तीफा फिर भी नरसिंह राव ने ले लिया था देर समय।
हम्म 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 हम्म
तो ये लिस्ट बिल्कुल, मैं बिल्कुल सहमत हूँ, हवाला कांड की तरह से चाहे देर सवेर लेना पड़ेगा, लेकिन यह कि समय देते हुए कहना पड़ेगा कि मेरा आदमी भी तब भी शहीद करना पड़ेगा।
अखिलेश जो कह रहे हैं, हाँ, कई सबके लिए जी तब भी शहीद करना पड़ेगा। बड़ा दर्द हो जाता है। देखिए सियासत में रिश्ते बड़ा ये बड़ी विकट करवट ले लेते हैं ये रिश्ते। विजय गोयल साहब, क्या है सबसे नई दलील वसुंधरा राजे सिंधिया जी के बचाव की? एक तो ये हो गया कि साहब वो कागज चेक करें, सिग्नेचर उनके थे या नहीं थे या गलत रिश्ते, ये सब एक मसला है। लेटेस्ट दलील क्या है सर?
अभिज्ञान कोई नया आरोप नहीं है तो नई दलील भी नहीं है जी।
ठीक है।
जब कोई नया कल से लेकर आज तक कोई नया आरोप तो है नहीं।
हम्म।
और दूसरी एक बात समझिए, बचाव उसी का किया जा सकता है जिसको बचा सकें जाके जी।
हम्म।
जिसको कल जाकर बचा नहीं सकते उसको आज बचाव करने के लिए पार्टी नहीं उतर सकती। मैं अखिलेश जी की बात को बिल्कुल सही समझता हूं कि वो कहते हैं भाई पार्टी कहती है ठोस दलील होनी चाहिए, तो ठोस दलील होना तो कोई गलत बात नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठोस दलील तभी होगी जब हमारे पास ठोस दस्तावेज होगा।
हम्म।
दूसरा बात यह है कि पार्टी दस्तावेजों की जांच करेगी, वो भी गलत बात नहीं है। ऑपोजिशन की क्या डिमांड है?
हम्म।
क्या ऑपोजिशन ये चाहती है कि बिना दस्तावेजों की जांच करे उसको सूली पे चढ़ा दिया जाए, ऐसा चाहती है?
हम्म।
तीसरा पॉइंट मेरा यह है, जो Lalit Modi हैं वो भगोड़े हैं, Lalit Modi के खिलाफ ईडी की इंक्वायरी है। अगर आप रिश्ते पे जाओगे तो सब पार्टियों के अंदर रिश्ते हैं जी, और अगर आप डॉक्यूमेंट पे जाओगे तो भैया पहले डॉक्यूमेंट जांच करने दो।
हम्म। हम्म।
इतनी जल्दी क्या है? अभी पार्लियामेंट का सेशन शुरू होना है, विपक्षी दल ने हंगामा मचाना ही मचाना है, गवर्नमेंट को तैयार होकर आना है, तो गवर्नमेंट को दस्तावेज देखने दो कि भाई कौन सा डॉक्यूमेंट है, किस फाइल का है, किस अथॉरिटी में जमा कराया है, कब कराया है, नोटराइज्ड हुआ या नहीं हुआ, विटनेस था क्या, उन्होंने खुद सबमिट किया नहीं किया, डॉक्यूमेंट सही है, डॉक्यूमेंट गलत है, डॉक्यूमेंट क्या है।
तो आप मतलब इतनी तकनीकियों में मामले को उलझा दीजिए।
तो भाई बिना
हाँ, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, आप वैसे, एक मिनट, एक मिनट गोयल साहब, आप वैसे तो आप जब विपक्ष में थे तो आप, नहीं नहीं, एक मिनट, आप जब विपक्ष में थे तो जिसका चाहे उसका इस्तीफा मांग लीजिए, जिसके चाहे उसके मसले पर हंगामा कर लीजिए।
ना ना ना, तो ये आप सुनिए, अभी तक एक एक अभिज्ञान सिर्फ एक लाइन और बोलने दो, अभिज्ञान सिर्फ सिर्फ सुना।
अब Vasundhara Raje सिंधिया जी का मसला है तो आप ये जांच करवाइए, वो जांच करवाइए, कौन सा नोटरी था, कौन सा डॉक्यूमेंट था, कौन सी रजिस्ट्रेशन थी।
अच्छा एक का बताइए हमने किसका इस्तीफा मांगा, एक मिनट अभिज्ञान भाई, अभिज्ञान भाई आप ये बताइए,
एक मिनट, हाँ हाँ विजय जी बोलिए, बोलिए जी।
अभिज्ञान अभी अभिज्ञान भाई, अभिज्ञान भाई ऐसे एक आदमी बताइए जिसका हमने इस्तीफा मांगा था, बताइए।
हाँ, आपने कांग्रेस के रिजीम की बात कर रहे हैं आप, लास्ट मनमोहन सिंह गवर्नमेंट में।
हाँ हाँ, कांग्रेस के रिजीम की बात कर रहा हूं।
मैं आखिरी के सालों में आपको गिनाऊं कि पवन कुमार बंसल के मसले में, मैं बार बार इसको स्पेसिफिकली कोट करता हूं इसलिए, एक मिनट सुनिए सुनिए, उस समय एक मिनट, उन्होंने ये दलील दी थी।
हाँ जी जी जी, पवन कुमार बंसल में एक, टू जी में दो, कॉमनवेल्थ में तीन, कोयला जी में चार, ये तो सारे मुझे मालूम है, पर इनके इस्तीफे क्या हमने बिना तथ्यों के मांग लिए थे क्या?
हाँ, हम्म,
क्या इनके खिलाफ चीजें आ नहीं गई थी क्या? और अभी एक डॉक्यूमेंट ऐसा है जिसके जिसको कि, किसी के हाथ नहीं लगा है, वो वो सिर्फ टीवी पे दिखाया जा रहा है, उसके सिग्नेचर की ऑथेंटिसिटी नहीं हो।
नहीं नहीं, आप लोगों ने पवन कुमार बंसल जी के मामले में तुरंत इस्तीफा मांगा था, कहा कि अरे आपके रिश्तेदार घूस लेते हुए पकड़े जा रहे हैं किसी मेंबर का अपॉइंटमेंट कराने के लिए रेलवे बोर्ड के, आप नहीं रह सकते उस कुर्सी पे।
अरे भाई उसका उसका भांजा उसका भांजा अब अभी ज्ञान अभी अभी ज्ञान भाई अभी ज्ञान भाई उसका भांजा भतीजा सब पकड़ा गया, बुरी तरह से पकड़ा गया, कोई छोटा मोटा नहीं।
हाँ जी जी
एक बात और सुनिए, Vasundhara Raje के केस में अभी तक ये नहीं हुआ कि कोई भ्रष्टाचार हुआ है जी।
जी,
ये नहीं हुआ। सिर्फ ज्यादा से ज्यादा आप जो आरोप लगा रहे हैं या जो विरोधी आरोप लगा रहे हैं वो केवल ये आरोप लगा रहे हैं कि भाई इन्होंने रिकमेंडेशन की, उस रिकमेंडेशन हुई या नहीं हुई, कागज जमा हुआ या नहीं हुआ और उसके कारण भ्रष्टाचार हुआ या नहीं हुआ, ये अभी तक स्पष्ट नहीं है।
उनकी बेटी के, उनके बेटे की कंपनी में पैसा डाला, वो किसको नहीं मालूम है। हाँ। ये तो दस्तावेज उसको डिनाई नहीं कर रहे हैं।
नहीं नहीं, दुष्यंत सिंह के का, का मामला भ्रष्टाचार नहीं है, Lalit Modi का।
विजय जी, दुष्यंत सिंह को 11 करोड़ वाला जो है क्या है वो?
तो फिर आज आप ये एक्सेप्ट कर लीजिए, मुझे कोई ऐतराज नहीं, आपकी दलील ले भी ले रहा हूं। आलोक जी और दिलीप जी देर ध्यान से इस बात को सुनिएगा। मैं फिर विजय जी आपसे पूछता हूं कि क्या फिर हम ये आज एस्टैब्लिश कर ले कि वसुंधरा जी का व्यवसायिक रिश्ता था क्यों अखिलेश जी Lalit Modi जी के साथ, और उन्होंने अगर उनके लिए सिफारिश कर दी, सही बात है, इसमें क्या भ्रष्टाचार क्यों अखिलेश जी, कोई दिक्कत नहीं।
ये तो यही मानना चाहिए ना फिर।
फिर कहा कौन सी बीजेपी की जांच और कौन से कागज?
आप उसको, वो रिश्ते तो व्यापारिक रिश्ते थे और वो हवेलियां, विजय जी आप तो जयपुर गए हैं, कितनी बार गए होंगे वो?
आप राजस्थान से राज्यसभा के सांसद हैं विजय जी।
हाँ, आप देखिए वो हवेलियां जरा पूछ लीजिए, वो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन जो बनाया गया अथॉरिटी, उसने पहले हवेलियां एक्वायर की वसुंधरा जी के राज में और वो Lalit Modi जी को दी गई, ये लिया रिनोवेशन होना है।
जी ठीक है,
जैसे आप कहते ना कब्जा किया गया, दिया गया, उसके करोड़ों रुपए बना लिए गए और फिर वो उसमें दुष्यंत जी का हिस्सा हो गया। आप बताइए उसको भ्रष्टाचार नहीं कहेंगे तो किसको भ्रष्टाचार कहेंगे?
मैं मैं इसीलिए कह रहा हूं कि या तो हम ये क्लैरिफाई कर ले कि जो सुषमा जी ने रिकमेंडेशन दी वो भ्रष्टाचार नहीं, जो वसुंधरा जी ने रिकमेंडेशन दी वो, हाँ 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 बताइए विजय जी।
आलोक जी, मैं अभी सब विषयों पर नहीं हूं, जवाब तो मैं इसका भी दे दूंगा, पर मैं सब विषय पे नहीं हूं, अभी मैं एक विषय पर हूं।
ये वसुंधरा जी का विषय है सर, खाली
वसुंधरा जी का नहीं नहीं एक मिनट, क्योंकि आप कह रहे हैं कि रिकमेंडेशन कोई भ्रष्टाचार नहीं, आप यही तो कह रहे हैं कि किसी की सिफारिश कोई भ्रष्टाचार नहीं है।
नहीं, मैं कह रहा हूं अभी मैं एक विषय के ऊपर हूं। नहीं नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि क्या किसी, नहीं नहीं, सुनिए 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 सुनिए, आपकी बात बिल्कुल ठीक है जी, रिकमेंडेशन भी भ्रष्टाचार हो सकती है, किंतु यहां पर अभी तक ना किसी विरोधी ने, ना किसी अपने ने, ना किसी बेगाने ने यह नहीं कहा इसके कारण यह फायदा पहुंच गया।
हाँ हाँ
बिल्कुल वैसे ही जैसे सुषमा जी ने उसकी बीमार पत्नी के लिए उनको जाने के लिए कह दिया संवेदनशीलता के कारण, पर उसमें भ्रष्टाचार कुछ नहीं था।
हम्म
उसमें यह जरूर था कि एक ऐसे आदमी की हेल्प हो गई जिसके खिलाफ इंक्वायरी चल रही थी जाने अनजाने के अंदर, संवेदनशीलता के अंदर, वो जरूर बात हो सकती है।
फ्यूजिटिव, अंग्रेजी का शब्द फ्यूजिटिव, हिंदी का उसका अनुवाद भगोड़ा।
पर आप कहिए उसमें भ्रष्टाचार था, ये तो कोई नहीं कहेगा जाके।
प्रश्न इसीलिए है। तो अगली बार से फिर हम लोग इस मुल्क में बहस खत्म करें, कोई भी ऐसे बड़ी वांटेड लोगों की लिस्ट है इस मुल्क में, सबकी सिफारिश सारे मंत्री कर सकते हैं, दिक्कत नहीं ना विजय जी आगे कोई उन कई, कई सारे, नहीं नहीं एक मिनट सर, कई सारे लोगों के परिवार वाले हिंदुस्तान में आज भी रहते हैं, तो सबकी सिफारिश करिए, कोई दिक्कत नहीं है।
वो तो मैंने ही शब्द इस्तेमाल किया है। नहीं नहीं, आप, आप इसको जनरलाइज मत करिए, मेरी बात समझिए बात को। और इसी देश में यही मीडिया ये भी कहता है, देखिए, अरे हमारे यहां तो, हमारे यहां तो संवेदनशीलता के हजारों नमूने हैं।
हाँ
यहां तक कि अगर टेररिस्ट हैं उनके भी मैं किस कांग्रेस के जमाने के केस दिखा सकता हूं जिनमें किस किस तरीके से संवेदनशीलता के कारण मदद इसलिए की गई, टेररिस्ट की नहीं, उनके दूसरे लोगों की।
ठीक है, चलिए दिलीप जी को मैं लाता हूं और आलोक जी को बहुत आ, माफी, आप लोग पेशेंस से दिलीप जी, आपसे पहले मैं जरा आलोक जी से पूछना चाहता हूं। भाई ऐसा है कि ये जैन हवाला केस, उसको भी मैंने एक छोटे से कोर्ट रिपोर्टर के तौर पर कवर किया था। वो डायरी अंततः कोर्ट में टिकी ही नहीं, लेकिन वो बड़ी उठापटक कर गई लोगों के करियर्स की। और उसमें से एक थे लाल कृष्ण आडवाणी जी, जिन्होंने मुझे याद है प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने पद से कहा था कि मैं इससे इससे हट रहा हूं जब तक इस डायरी से मेरा नाम नहीं हटे। ये आलोक जी क्या नया हवाला मामला है तो कांग्रेस क्या करेगी?
अजय जी, अजय कुमार, अजय जी से पूछ रहे हैं आप मुझसे?
नहीं सॉरी, अजय जी से माफी चाहिए, माफी चाहूंगा अजय से।
मुझसे नहीं, मैं समझ रहा हूँ, इसलिए मैंने कहा कि अजय अजय कुमार, अजय कुमार जी।
जी जी मैं माफी चाहूंगा। हाँ अजय, माफी चाहूंगा आलोक मेहता जी से। अजय,
हाँ मैं आ, हाँ अभिज्ञान जी, फिर से थोड़ा सा सवाल दोहरा दीजिएगा, ठीक तरह से सुनाई नहीं दिया था।
बड़ा सीधा सीधा सवाल है कि कांग्रेस प्रश्न उठा रही है Vasundhara Raje सिंधिया पर क्योंकि उनके Lalit Modi से सिफारिशी रिश्ते हैं, तो बड़े सिफारिशी रिश्ते कल को राजीव शुक्ला और बाकी कांग्रेसियों के भी आ सकते हैं Lalit Modi से। राजीव शुक्ला तो हाल के आईपीएल कमिश्नर हैं, फिर क्या करेगी कांग्रेस अगर ऐसा होता है?
देखिए अभिज्ञान जी, पहले पहले तो हम हम लोग ने कई चैनलों में ये बात स्पष्ट कह दिया है कि यदि कोई भी कांग्रेस के पार्टी कांग्रेस से संबंधित व्यक्ति इस आईपीएल के मामले में Lalit Modi स्कैम में संबंध रखता है या उसमें आरोपी या नाम सामने आता है तो वो उनके व्यक्तिगत व्यक्तिगत काम है, तो पार्टी इसमें क्यों कि, किसी का बचाव करेगी?
जी। हम्म।
अगर कोई भी व्यक्ति, जिस तरह से विजय गोयल जी जो बचाव कर रहे हैं, और मैं आपको स्पष्ट कहना चाहूंगा कि कांग्रेस पार्टी का ये स्पष्ट स्टेटमेंट आ चुका है कि किसी भी कोई भी व्यक्ति हो, उन्होंने अपने व्यक्तिगत रूप से जो है Lalit Modi जी के साथ जो भी संबंध थे वो उनके व्यक्तिगत संबंध है, तो पार्टी इसमें किसी के बचाव में, पार्टी इनके बचाव में सामने नहीं आएगी, पहली बात।
अच्छा।
दूसरी बात है कि जिस तरह से विजय गोयल जी Vasundhara Raje सिंधिया के बारे में जब जो बात सबके सामने रख रहे थे, इससे लगता है कि Vasundhara Raje सिंधिया जी जैसे उन्होंने तो बहुत ही अच्छा काम देश के लिए किया है।
हम्म।
पहले ये बात हम सब लोग को ये बात समझ समझना पड़ेगा कि उन्होंने एक देशद्रोही काम किया। उन्होंने कहा कि भारतीय भारत के सर, सर, भारत के सरकार के पदाधिकारी को यह जानकारी नहीं होनी चाहिए कि हम इस दस्तावेज पर हस्ताक्षर कर रहे हैं।
हम्म।
जो पार्टी जो अपने आप को जो है सूडो नेशनलिस्ट हम बोलेंगे या जुमले के रूप में राष्ट्रवादी कहते रहते हैं, हम राष्ट्रवादी पार्टी हैं, इन्होंने तो राष्ट्र के अनहित में इतना खराब काम किया है।
हम्म। हम्म।
उन्होंने हस्ताक्षर किया कि ये भारत के एजेंसी को, सरकारी एजेंसी को जो ये कागज के कागज के बारे में जानकारी नहीं होनी चाहिए। उसके अलावा जो दुष्यंत दुष्यंत और Lalit Modi जी का जो संबंध है उनको गलत नहीं दिखाई देता है, उनको ये जो पूरे जो एफिडेविट में वो गलत नहीं दिखाई देता है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
NDTV ने एक हैंडराइटिंग एक्सपर्ट से तो ये साबित कर दिया कि ये Vasundhara Raje जी का हस्ताक्षर है, लेकिन एक
हम्म।
अरे अजय जी, अजय जी माफी चाह रहा हूं, आपको टोक रहा हूं, क्योंकि अभी आपने कहा कि अगर मान लीजिए कांग्रेसी के कोई रिश्ते रिश्ते निकल आते हैं तो वो उसका निजी मामला है, तो कांग्रेसी के रिश्ते निकल आए तो निजी मामला है, और बीजेपी वालों के रिश्ते निकल आए तो आप लोगों को इस्तीफे चाहिए।
भारत सरकार कितनी शक्तिशाली शक्तिशाली सरकार को अभी तक
प्रोपराइटी आप क्वेश्चन कर रहे हैं, जरा क्लैरिफाई करिए ये।
नहीं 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 हम नहीं हम बोल रहे हैं कि उनको अपना डिफेंड करना पड़ेगा।
नहीं नहीं, बीसीसीआई की पॉलिटिक्स में कोई कांग्रेस का लीडर हो तो निजी मामला होता है।
अभिज्ञान जी अभिज्ञान जी क्लैरिटी यह है कि
नहीं नहीं, मुझे जरा समझाइए कि बीसीसीआई की पॉलिटिक्स में, आईपीएल की पॉलिटिक्स में कोई कांग्रेस का लीडर हो तो निजी मामला होता है।
नहीं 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 कांग्रेस के लीडर अगर उसमें इन्वॉल्व है तो उनके ऊपर पूरा नहीं नहीं आप, आप अभिज्ञान जी मुझे पूरा करने दीजिए।
नहीं नहीं, आप नहीं, एक मिनट, पूरा आप बाद में करिएगा, आप अपनी पार्टी से बात करके आइएगा।
नहीं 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 आप आप, आप उसको जो है
ये मुझे खाली एक्सप्लेन करिए कि बीसीसीआई की पॉलिटिक्स में, स्पोर्ट्स पॉलिटिक्स में कोई कोई कांग्रेस का लीडर हो, आपके 20 लीडरों का इतिहास सुना दूंगा मैं, तो वो निजी मामला है।
नहीं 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 एक मिनट एक मिनट एक मिनट मुझे पहले कंप्लीट करने दीजिए अभिज्ञान जी। नहीं पॉलिटिक्स में पहले सुन लीजिए ना मैंने मैंने ये कहा कि पहली बात है कि अगर
जी जी बताइए प्लीज।
नहीं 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 पहली बात है कि अगर आईपीएल में नहीं पहली बात है अगर कोई कोई पोस्ट पर हो तो उनको इस्तीफा देना पड़ेगा, उनके ऊपर कार्रवाई होगी।
हाँ। हम्म हम्म
अगर पार्टी में हम ये बार बार यही कह रहे हैं कि अगर आईपीएल में किसी भी कांग्रेस के नेता का नाम आए, नाम आएगा तो हम लोग उसके ऊपर कार्रवाई करेंगे।
हम्म
हम उसके बचाव में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी उतर रही है तो उनका किसी तरह से बचाव भी नहीं होगा और कार्रवाई भी होगी।
ठीक है।
अगर इस तरह का मामले में अगर नाम सामने आता है, हम लोग कोई भी कांग्रेस पार्टी के कोई भी
हम्म
नाम तो आ चुके सामने, नाम तो आ गए सामने।
व्यक्ति जो गलत किया हो तो उसके बचाव में जिस तरह से विजय गोयल जी उतरे हुए हैं तो हम उसके बचाव में नहीं उतरेंगे।
ठीक है, मैं याद रखूंगा इस बात को कि आप बचाव नहीं करेंगे।
लेकिन लेकिन पहली बात यह अभिज्ञान जी कि जो जो प्रधानमंत्री, जो इतने शक्तिशाली प्रधानमंत्री, हम लोग को जो
देखिए आप आलोक जी, अखिलेश जी याद रखिएगा कि हाँ तब निजी नहीं नहीं
नहीं
रिपोर्ट मिला है
कांग्रेसी नहीं नहीं
अभिज्ञान जी,
कि
कांग्रेसी कांग्रेसी क्रिकेट की पॉलिटिक्स करे तो इन लोगों को ऐतराज नहीं है।
आईपीएल का मामला तो तब सामने आ गया था कांग्रेसी।
नहीं नहीं अभिज्ञान जी मैं बार बार यही कह रहा हूं कि यदि कोई कांग्रेस, आप पहले बात हमारी सुन लीजिए, यदि कांग्रेस के कोई भी नेता इसमें शामिल हो,
अब ये कह रहे हैं उनका नाम नहीं आएगा तो निजी मामला। अब ये देखिए ये डिबेट को ये लोग घुमा रहे हैं। जी
अगर कांग्रेस के कोई भी व्यक्ति शामिल है तो उसके ऊपर कार्रवाई होगी, पहली बात।
हाँ
और पार्टी उसके बचाव में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी सभी तथ्यों को नजरअंदाज करते हुए उतर, उतर रही है, सभी गलत काम को जो है नजरअंदाज कर रहे हैं, उस तरह से हम हमारी पार्टी नहीं करेगी।
ठीक है, अब मैं दिलीप पांडे जी को लाऊंगा। बहुत नहीं नहीं मैं सुनना चाह रहा था आम आदमी पार्टी के, एक मिनट एक मिनट, आम आदमी पार्टी के कानून मंत्री की कार्रवाई पर कुर्सी गई। कल भी मैंने <clears throat> smriti irani वाले एंगल को, अब ये ये दिलीप पांडे जी, ये बीजेपी और कांग्रेस की दलीलें क्या? देखिए कांग्रेस कितनी खूबसूरती से कह रही है निजी मामला, अगर वो पद से है तो हट जाए, अगर नाम आए, नाम नाम क्या क्या आए हैं क्या नहीं आए, आप एक मिनट अजय जी, सब सब आएगा
नहीं यार अभिज्ञान जी मैंने कहा कार्रवाई होगी। अभिज्ञान जी पहली बात है कि हमारे बातों को कृपया ट्विस्ट मत करें। अभिज्ञान जी हमने कहा कि उन्होंने अपने निजी फायदा के लिए किया है, पार्टी अगर उनका नाम आएगा तो पार्टी उनके ऊपर कार्रवाई करेगी।
जी, उनको डिफेंड नहीं करेगी, पीरियड।
बात आप ये बात स्पष्ट हुआ कि नहीं?
बिल्कुल स्पष्ट हो गया, उनको डिफेंड नहीं करेगी। मिहिर जी हमारे जो आउटपुट संपादक है, उनसे मैं कहूंगा कि कांग्रेस के स्टैंड बचा कर रखिए, कांग्रेस डिफेंड नहीं करेगी, कांग्रेस कभी उनको डिफेंड नहीं करेगी।
डिफेंड नहीं करेंगे, उनके ऊपर कार्रवाई करेंगे। अब भारतीय जनता पार्टी ये करने को तैयार है कि नहीं?
दिलीप जी पूरा समय दूंगा और साथ में माफी क्या है, कांग्रेस और बीजेपी के बीच आपको कम समय दे पा रहा हूं।
नहीं करेगी।
जी
नहीं नहीं।
नहीं कोई बात नहीं। अभी मैं ध्यानपूर्वक कांग्रेस के और भाजपा के साथियों को सुन रहा था। विजय गोयल जी की मजबूरी है और विजय गोयल जी की तरह तमाम भाजपा के प्रवक्ताओं की मजबूरी है कि वो आए और इस झूठ को सच बना के इसको डिफेंड करने की कोशिश करें।
हम्म।
और दुर्भाग्यपूर्ण ये रहा है कि भारतीय जनता पार्टी की अकर्मण्यता की वजह से तमाम प्रवक्ता जो है लहूलुहान होकर टीवी स्टूडियो से लौट रहे हैं।
हम्म।
आ, समस्या इसमें यह है अभिज्ञान भाई कि विजय साहब जो है मजबूती से सच नहीं बोल पा रहे हैं। कल से लेके आज तक उनके हिसाब से कुछ नहीं बदला।
हम्म।
मैं ध्यान दिलाना चाहूंगा किस प्रकार भाजपा के स्टेटमेंट्स बदले हैं और Vasundhara Raje के स्टेटमेंट बदले हैं।
हम्म।
पहली बार जब ये एंडोर्समेंट लेटर बाहर आया, Vasundhara Raje ने इस देश की जनता के सामने कहा कि उनके हस्ताक्षर इस पे नहीं है और भाजपा ने भी कहा कि कागज की जांच हो, उनके हस्ताक्षर नहीं है। जब हस्ताक्षर लगा हुआ एंडोर्समेंट पेपर आ गया तो भाजपा का भाजपा की दलील थी कि कैसे साबित होगा कि हस्ताक्षर उनके है, ये हस्ताक्षर उनके नहीं है और ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, इसकी जांच की जाएगी।
हम्म। हम्म।
Vasundhara Raje जी जो मुख्यमंत्री हैं उनको अपनी बात से पलटना पड़ा। पहली बार उन्होंने झूठ बोला, दूसरी बार उन्होंने स्वीकार किया कि हस्ताक्षर उनके ही हैं। अब भाजपा ये दलील दे रही है कि हस्ताक्षर उनके होने के बाद भी जांच होनी चाहिए।
उन्होंने नहीं हस्ताक्षर स्वीकार नहीं किया, झूठ कह रहे हैं आप।
हम्म।
तो ये बार बार उल्टम पलटम की जा रही है, ये एक महत्वपूर्ण चीज है।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि अभी चर्चा हो रही थी कि क्या भाजपा उनको बचाने की कोशिश कर रही है या सबूत ढूंढ रही है। मैं बताना चाहूंगा, सबको सच पता है, सब हमाम में नंगे खड़े हैं, सबको मालूम है किसके शरीर पे कितने कपड़े हैं। अभी जो भाजपा कवायद कर रही है वो सिर्फ इस बात की है कि कैसे इसको टाला जाए, इस मुसीबत को।
हम्म।
मुसीबत क्या है, द्वंद्व की स्थिति क्या है कि अगर वो इस्तीफा बचाते हैं तो साख चली जाएगी और अगर वो साख बचाते हैं तो पार्टी टूट जाएगी। ये सबसे बड़ा, ये मोदी जी का अहंकार नहीं है कि वो चुप हैं, उनके मन, मन के अंदर बिखरने का भय है।
हम्म।
साख बचाएं कि इस्तीफा बचाएं। अब इसमें जांच की बात आती है। जांच क्या करेगी भारतीय जनता पार्टी? माननीय वित्त मंत्री जी एक बयान देते हैं मीडिया के सामने कि ये पर्सनल ट्रांजैक्शन है जी, कमर्शियल ट्रांजैक्शन है। मैं याद दिलाना चाहूंगा कि वित्त मंत्री के इस बयान को जनवरी में हाईकोर्ट ने खुद कॉन्ट्रडिक्ट कर दिया है और कहा है कि कमर्शियल ट्रांजैक्शन फिशी है और प्रवर्तन निदेशालय को आदेश दिए कि इसकी जांच की जाए। प्रवर्तन निदेशालय ने आश्वस्त किया हाई कोर्ट को कि हम इसकी जांच करेंगे। प्रवर्तन निदेशालय किसको रिपोर्ट करता है?
हम्म।
वित्त मंत्री को। और वित्त मंत्री जब खुद कह रहे हैं कि यह कमर्शियल ट्रांजैक्शन है और भारत सरकार का इसमें कोई लेना देना नहीं है, तो हम आप और इस देश की जनता वित्त मंत्री से किस प्रकार के निष्पक्ष जांच की उम्मीद रख सकते हैं?
सही बात, बिल्कुल सही बात।
लीपा पोती के अलावा ये हम और आप और इस देश की जनता भाजपा से जानना चाहती है, समझना चाहती है।